पेपाल का अकाउंट अगर आपकी कंपनी यूएस में रिजिस्टर्ड है तो पेपाल का अकाउंट को क्रियेट कर सकते हैं आपके पास ITIN फर्स और फॉल होना बहुत ज़रूरी है पाकिस्तान के अटर्स यहां नहीं दे सकेंगे क्योंके पाकिस्तान में पेपाल क्रिजिबल नहीं है पेपाल अकाउंट को क्रियेट नहीं कर सकते हैं अलो इसलाम लेकुम जिस सामेर रनीफ और पापस सब्सक्राइब इसनों दोर आपका बिजनस ग्रोग कर आओगा और आज इस वीडियो में देखने हो लें कि आप अपना पेपाल का अकाउंट अगर आपकी कंपनी यूएस में रिजिस्टर्ड है तो पेपाल का अकाउंट कैसी क्रियेट कर सकते हैं तो था कि उपना पेपाल का अकाउंट विल्वद कर सकते हैं अगर आपकी यूएस की पेपाल को अकाउंट को क्रियेट करने के लिए आपके पास आटेंड होना बहुत जरूरी है second यहां पर आपको पास जो है एक business mailing address हो जिसके ओपर अगर आपको required कर रहा है आपका जो PayPal तो आप उसको अपना address दे सकेंगे क्योंकि पाकिस्तान के address यहां नहीं दे सकेंगे क्योंकि पाकिस्तान में PayPal इरिजिबल नहीं है और आप अपना PayPal अकाउंट यूएस की company के एंडर बना रहे हैं तो इसलिए स्टार्ट करते हैं step by step देखने हो लें कि आप कैसे अपना PayPal का account easy create कर सकते हैं अगर आपकी company UK Limited है और UK के में registered है तो आप नीचे description में आपको link मिलेगा साइट पर आपको शो हो रहा होगा thumbnails तो इस वीडियो को find कर लें नीचे description से easy दून लें और अपना PayPal account create कर लें और चलिए अभी देखते हैं कि यूएस का PayPal account कैसी create कर सकते हैं अगर आपकी company US में registered है अगर आपकी कुछ query हो कु Facebook group में वहां पर joint करके वहां पर अपनी query डाल सकते हैं मैं मेरी team हम कोशिश करेंगे कि आपकी हर query का जवाब वहां group में दे सके और अगर कुछ question होगा तो नीचे comment box में लिख सकते हैं यहां पर अगर आपको VTS की जूरत है तो कैसे create करें कि Walter highly recommended है उसको पर detailed video create कर सुपा से और नीचे description से आपको link मिल जाएगा आपको use करने के लिए hundred dollars मिलेंगे कि आप उसे use करें आपके account credit होगा वो जिसको आप use करके उसके बाद अपनी subscription को activate कर सकेंगे तो नीचे description से आपको link मिल जाएगा अपना VPS purchase करने के लिए तो यह मेरे पास मैंने अपना VPS वोल्टर पर जो create किया है उससे remote desktop से login कर लिया है अब मैं वहां पर अपना account क्रियेट करूँगा यहां पर आने के बाद आपने just chrome के उपर click करना है click करें Chrome के उपर अब यह आपको सामने जो windows open होगी उसमें से आपने simply क्या करना है process start करना है अगर आपके पास PayPal US का link दी तो निचे description से वो भी आपको मिल जाएगा तो यहां पर आ जाते हैं और मैं यहां पर simply link देता हूं PayPal तो मैं यहां पर PayPal लिख दिया अब मैं इंटर के बेटन के उपर click करता हूं और यहां पर देखे डिजिटल वालेट, money management and more PayPal US यह सबसे आप वाकिफ होंगे जिनको इनकी जुरुत है डिजिटल मार्केटर हूं या फ्रीलांसर हूं आपको PayPal की जुरुत होती ही है या आप Shopify स्टोर या आप WooCommerce स्टोर रन करे हैं या आपको सिर्व सेल करे हैं तो आपक पेपाल को और वह एजी और सेफ फील करते हैं आपको पेमंट देने के लिए तो इसी लिए PayPal हाई रेकेमेंड है जस्ट फर्स्ट लिंक आपके पास है उसके उपर आपने क्लिक कर देना है मैं इसको एक्सेप्ट कर लेता हूं और इसके पाद शॉप्स एंग मैंश मैं जरस पीजिस कर सकते हैं आपके अकार्ट की प्रेडिबिलिटी ज्यादा हो जाएगी तो यहां पे हमारे पास आप just sign up के बटन के उपर click करें और इसको मैं थोड़ा से यहां पर करने के बाद आपके पास the secure way to pay and get paid business के बटन के उपर आपने क्लिक करने क्योंकि आपकी company US में registered है और आपने business के उपर click कर देना है आपको यहां पर बता रहा है कि get paid online in store or on the go collect donation help grow your business accept more forms of payments so you don't miss a sale isn't it great with the tools you use to run your business sales securely with a brand customers trust to get started के बटन के उपर just click कर दें अब आपका process हो है step by step start हो चुका है video को end तक जरूर देखें कि आपको अच्छे से समझ आ सके और अगर आप मेरे साथ steps follow कर रहे हैं उससे पहले इस वीडियो को complete देखें इच्छे से आपके पास save कर लें और उसके बाद इसको देखें इसको समझें उसके बाद अपना process start करें और आपने यहां पर वीपीएस जरूर यूस करने आप देख सेते हैं कि मैं भी वीपीएस यूस कर रहा हूं और यहां पर अपना first legal name जो मेरा है मैं वो लिखता हूं और फिर legal last name मैंने वो लिख दिया email address अब यह मुझे से पूछ रहा है तो मैं यह लिख देता हूं अपना email address अब यह मुझे पासवर्ड पूछता है तो मैं पासवर्ड लिख देता हूं इस इमेल इस और पासवर्ड लिख दिया अब मैं इसको स्क्रॉल करूंगा अग्री एंड प्रियेट अकाउंट के बटन के उपर क्लिक करूंगा अच्छा तो यह मारे विंडो के उपर आज है एक सब्सक्राइब आपके बिजनस के बारे में पूछने वाला है अब आपको आपके बिजनस की जो भी डिटेल्स है वह आपके इंटर करने हैं तो हम आपके पूरे डेटा को यहां पे मेरे पास है कंपनी और यहां पर आपकी लसी है यहां को पाकिसांसे बैट करें आप लसी फॉर्म कर सकते हैं यहां पर कॉर्परेशन और याप सब्सक्राइब जो है उसे फ़ाइल पाइल कर सकते हैं तो इसके बाद हम यहां पर आजाते है लिगल What is your legal business name? तो यहांपे मैं अपना legal business name लिखता हूँ Micah Guru Formations Inc मेरी incorporations है तो मैंने incorporation लिख है आपकी LLC होगी आपका जो भी business का single member या multiple member LLC आपके वो अपनी type यहांपे लिख देना है यहीं, for example, ABC, LLC यह Micah Guru Formations, LLC तो इस तरह क्या आप अपनी कंपनी का जो लीगल नेम होगा आपने लिखना है यहां पर उसके बाद आप से मांग रहा है वोट इस ट्रेडिंग नेम फोर यूर बिजनस यूज यूर लीगल बिजनस नेम हमारा चल रहा है माईका गुरू फॉरमेशन तो हमने अपना नाम ल कि इतनhy वलां टो यहां पर यहां पर अपना स्ट्रीट ईडस लिख लिख लेता हूं उसके बाद मैं अपनी वेप साइट से कॉपी कर लों और स्टॉरी मैं यहां जाता हूँ और और जस ट्रीट है स्ट्रीट मैं linha कि यहां पर पार प् Rs.702 और यह होगा अट्रस्अ मैं अ के बटन के ओपर क्लिक कर देता हूं तो इसके बाद यह हमसे दूसरे पेज के ओपर अब नेक्स्ट स्टेप है वहां पे अब फिनिश अब यूर बिजनस प्रोफाइल और बिजनस इस अनॉन प्रॉफिट तो नहीं ऐसा नहीं है कि बिजनस टाइल्प मुझसे पूछ रहा है तो बिजनस टाइंब में यहां पे सिलेक्ट करूंगा कॉर्प्रेशन आप यहां पर सिंगल हमें भाइन अग्वaries अग्या कि यहां पर हमने लिख दिया कि बिजनस सर्विसिस तो बिजनस सर्विसिस में हमने लिख दिया वट और मंतली सेल्स यहां पर मंतली सेल्स में 5224 कर देता हूं विप्लायर इνटिफिकेशन नंबर लिखूँगा और इसके बाल डस् Тут वेबस दम पर जो इसनिम यहां और यहां कि नस्यौन कि परेंकर लेक्व करूं और यहां पे पेस्ट कर दूँगा अब मैंने पेस्ट कर गए अपनी वेबसाइट का जो लिंक है वो तो यहां पर पेपाल बिजन्स डेबिक मास्टर काड और यह अकाउंट आफर्स तो अभी के लिए मुझे यह नहीं चाहिए कि अगर मैं इसको सिलेक्ट करूँगा तो मेरी आगे फर्दर वेरिफिकेशन हो जाएगी पहले मैं इस अकाउंट को मिच्छो करूँगा इस अकाउंट को थोड़ा सा यूस करूँगा उसके बाद मैं एजी बिजिन्स डेबिक मास्टर कार्ड यह को वाइट करें मैं इसको तो इसको ले लूँ तो अभी के लिए सको अंचेक कर रहा हूं नहीं कर रहा है के विडियोंस जब Allah के साथ मिलुक्त बनाओं कि आप भी डैड़ंगा यांपर सिर्फ मैं अपना या नंबर इंटर्ट करूंगा और या इंटर्ट करने आप यह मुझे से पूछ रहा है कि tell us more about you तो यह इसको फुल्फिल करने आपने यहां पर SSN आप से रिक्वाइट कर रहे है डेट अफ पर्थ रिक्वाइट कर रहे है और इसी तरह चोड़ने वालों और इसको सब्मिट करने वालों यहां पर SSN मुझे से रिक्वाइट कर रहे हैं इसको सब्सक्राइब करने वाला हूं यहां पर नंबर वह रहे हैं अब अच्छा मैंने यहां पर लिख दिया मैं समिट बटन के ओपर क्लिक करने वालों अब कि दिल थाम के बैटने देखने क्या कुछने वाला भी हमें यहां पर अकाउंट में तो ले आया है अब देखेंगे कि नेक्स वेरिफिकेशन मांगने वाला है या नहीं है तो मुझे इमेल आई होगी तो मुझे उसको करना जरूर है है युकें यू आर और सेक्ट पेइमेंट एंड मुव मनी सेटप यूर नियू अकाउंट अब यह मुझे से फर्दर देखेंगे पहले तो अपनी इमेल जो है कि उसको जो है वह आप जो है वह तो मैं अपनी इमेल यहां से लेका हूं कि अच्छा फर्स्ट फॉद मुझे यह इमेल आई है तो मैं इस इमेल को पहले तो कनफर्म कर लो मैं यहां से इसका कॉपी लिंक एड्रस करूंगा क्यूंकि मुझे अपने विपीस में जाना है मुझे आप इस सेकिंड टैब उपन करना है और इस टैब में आके मुझे यह अच्छाम पर मेरे पास अजी मेरी कर आज जो इमेल आफ से लिखते हैं कि क्या मामने वाला है अब सेट अप यूर यूर कैंपर मेशन यूर एमेल अच्छा मैं अपनी इमेल अग्र्ट रिया है अब चूज और बैक कॉन इस इस फंफर्म यूब और आपकांट राइट तो लोर बैंक अकाउंट तो चूज योर बैंक के बटन उपर क्लिक करता हूं अब यहां पर मेरे पास कौन सा आप्शन आने वाला है इसका मुझे आइडिया नहीं है अब देखने वोड़े कि कौन सा आप्शन आएगा और अगर तो यह वहां की फिजिकल बैंक रिक्वाइट कर करते हैं वाइस आता है यह नहीं है तो बैंक रुपैस बैंक वाइस यहां पर नहीं आ रहा है यहां पर वाइस नहीं आ रहा है अच्छा मैंसको ट्रॉंसराइस करता हूं जो ऐसान वाइस पुद्नॉराट फांड इंडुर बैंक तो मैं यहां नहीं कि अलगरा तो नहीं जैन है अब मैं पर टॉय नॉवल करता हो वो बी आते हैं यहां यह अंपे कोई बैंक नहीं आ रहा हम क्या करने मुलें हैं इंटेड बैंक इटेयल को पर क्लिक करते हैं मैं इसे कुछ S. अब कर रहें लिंक outside खाउंट नहीं का कुछ सिर्ट pollution का बाइस स्थास्टाइबों कर आप टो मैं आपका यहां पर डाले तो o आप यहां पर मैं आपको निचे आओं गां टो पर ग्लिक करता हूं कि ऊपर यहां पे रेखता वोल में चालने है कुछ को को और वाइस भी आपको इवाउब एक रस्ट ही बैंक प्रोवाइड करते हैं कि वाइस पार्टनर्शिप में है यहां पर बैंक इंस्ट की इंस्ट तो जस्ट लॉगिंग नो नंबर लुकिंग अच्छा यह आप सी इटेलर आईडी एवाउब हमारे पास नहीं और हमारा पास पास्वर्ट भी नहीं है तो यहां पर नो कंटिनुवी दस विक टू स्मॉल डिपॉजिट तो यहां पर हमें लिख के यहां पर कंफर करना है तो चलिए अब मेल करते हैं हमारी मेल मेल में नहीं आ रहा तो आपको जो है वाइस की बैंक स्टेक्मेंट में आपको पेपाल सेंड करेगा अच्छा कंफर्म यूर्ट बैंक की ओपर अभी हमें यहां पर कुछ थोड़ा सा टाइम लगे लिए अभी इंस्ट्टी जो हमारे आपके साथ वीडियो की जाएगी अभी कर देता हूं और अगर कुछ और इन्होंने मुझे क्वेस्टन पूछन है तो उसको देखेंगे हैं अगर तो क्वेस्टन हमारे लिए यहां पर वीडियो में हेल्प कर रहा हुआ तो हम उसको करेंगे वारना हम इसको पार्ट वीडियो बनेगी इसकी हम उसको त्युक्त की डिस्क्राइब कर देंगे तो यहांप आप देख सकते हैं कि अभी के लिए तो अकाउंट जो है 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 हाँ आमेर ग्लैड यू है जोइन आप जो वी नोगी नू तो पेपाल वी लाइंट अप सम तिंग्स वीडियो नीड तो तो टैक यूर अकाउंट रेडियो बिजिनस तो अभी के लिए हमारे पास चो इन स्टेप्स थे उन्ने से यह वाला मिस्सिंग है हम इसका वेड करेंगे कि तब हमारे अकाउंट में डिपॉजिट हो दुबारा फिर हम एडिफिकेशन में जाएंगी वहां पे हम उसको इंटर करेंगे जो अमाउंट हमें रसीव होगी और उस अमाउंट को जो हम करने के बाद उसके बाद यह आपको शोर है यह शोर नहीं होगा तो पसंद आहिए उस वीडियो को इंचॉए कि है तो थम्स अपे शूडियो को लाइक करें कि कि हमारे जो सब्सक्रिब्स कियरें बहुत तम है और जो हमारी व्यूस रहीं और आप हमारे चैनल से सब्सक्राइब करने यह वा कद आदर को बाद पहुंच सके अगर नहुंग में कि पेपाल के मुदलिक तो आप तक पहुंची जाएगी तो अपना बहुत बहुत काल जगे करें वेस्ट आफ लाक अला फिस